नए भारत में सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस के जिस सफर पर देश बीते आठ वर्षों से चल रहा है, आज उस दिशा में एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है। देश को आज नया और आधुनिक वाणिज्य भवन और साथ ही निर्यात पोर्टल, ये दोनों एक नई भेंट मिल रही है। इन दोनों में से एक फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रतीक है। ये दोनों ट्रेड और कॉमर्स से जुड़ी हमारी गवर्नेंस में सकारात्मक बदलाव और आत्मनिर्भर भारत की हमारी एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करते हैं। आप सभी को ट्रेड और कॉमर्स से जुड़ी, Export से जुड़ी पूरी कम्युनिटी को और विशेष रूप से हमारे एमएसएमईज को भी आज के इस अवसर पर बहुत बहुत बधाई देता हूं। आज देश के पहले उद्योग मंत्री डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि है। उनकी नीतियां, उनके निर्णय, उनके संकल्प, उनके संकल्पों की सिद्धि स्वतंत्र भारत को दिशा देने में बहुत अहम रहे हैं। आज देश उन्हें अपनी विनम्र श्रद्धांजलि दे रहा है। साथियों, मुझे विश्वास है कि नए वाणिज्य भवन में आप एक नई प्रेरणा, एक नए संकल्प के साथ प्रवेश कर रहे हैं। ये संकल्प ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के माध्यम से ईज ऑफ लिविंग का है। और इस दोनों के बीच की जो कड़ी है वो है ईज ऑफ एक्सेस। सरकार के साथ संवाद और सरकार की सुविधाओं के लिए एक्सेस में किसी को भी असुविधा न हो, ऐसा ईज ऑफ एक्सेस देश की प्राथमिकता है। देश के नागरिकों को बेसिक सुविधाओं का एक्सेस हो, बैंकिंग में एक्सेस हो, सरकारी नीति निर्माण में एक्सेस हो, ये बीते आठ वर्षों के गवर्नेंस मॉडल का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष रहा है।
भारत ने अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जो नीतियां बनाई हैं, जो निर्णय लिए हैं, उसमें भी इसी विजन की झलक है। गांवों में, छोटे-छोटे शहरों में मुद्रा योजना से बने करोड़ों एंटरप्रेन्योर्स हो, लाखों एसएमईज पॉलिसी को और बैंक क्रेडिट के रूप में प्रोत्साहन हो, लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को बैंक क्रेडिट की सुविधा हो, हजारों स्टार्टअप्स की ग्रोथ के लिए निरंतर प्रयास हो, इन सभी के पीछे जो मूल भावना रही है वो है ईज ऑफ एक्सेस। सरकार की योजनाओं का लाभ सभी तक पहुंचे, बिना भेदभाव पहुंचे, तभी सबका विकास संभव है। मुझे खुशी है कि ईज ऑफ एक्सेस और सबका विकास की भावना इस नए वाणिज्य भवन में भी दिखती है। साथियों, आप सभी लोगों में एक टर्म बड़ा प्रचलित है, एसओपी, यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्यूर्स, यानी काम करने का एक तय तरीका। पहले सरकारों का एसओपी समझा जाता था कि सरकार कोई प्रोजेक्ट शुरू करती थी, लेकिन वो तैयार कब होगा इसकी कोई गारंटी नहीं होती थी। राजनीति स्वार्थ के लिए घोषणाएं कर दी जाती थी, वो पूरी कब और कैसे होगी इसको लेकर गंभीरता नहीं होती थी। इस धारणा को हमने कैसे बदला है उसका भी ये भवन एक उदाहरण है। और जैसा अभी बताया गया, आज ये संयोग है कि 22 जून 2018 को इस भवन का शिलान्यास हुआ था और आज 23 जून 2022 लोकार्पण हो रहा है। इस बीच में कोरोना के कारण अनेक अड़चनें भी आई, लेकिन इन सबके बावजूद भी जो संकल्प लिया था वो आज सिद्धि के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत है। यानी ये नए भारत का नया एसओपी है जिसका शिलान्यास होगा उसी दिन उसके उद्घाटन की टाइमलाइन पर ईमानदारी से काम शुरू हो जाता है। यहां दिल्ली में ही बीते सालों में ऐसे अनेक उदाहरण आपको मिलेंगे। अभी कुछ दिन पहले मुझे प्रगति मैदान के पास इंटीग्रेटेड ट्रांजिट कॉरिडोर के लोकार्पण का अवसर मिला है। सरकार के प्रोजेक्ट्स बरसों तक लटके नहीं, समय पर पूरे हों, सरकार की योजनाएं अपने लक्ष्यों तक पहुंचे, तभी देश के टैक्स पेयर का सम्मान है।
और अब तो PM Gati Shakti national master plan के रूप में हमारे पास एक आधुनिक प्लेटफॉर्म भी है। नए भारत की आकांक्षाओं को ध्यान में रखते हुए इस नए वाणिज्य भवन को भी हर संबंधित क्षेत्र में देश को गतिशक्ति देनी है। साथियों, शिलान्यास से लेकर के लोकार्पण तक वाणिज्य भवन इस कालखंड में कॉमर्स के क्षेत्र में हमारी उपलब्धियों का भी सिंबल है। मुझे याद है, शिलान्यास के समय मैंने इनोवेशन और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के सुधार की जरूरत पर बल दिया था। आज हम ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 46 स्थान पर हैं और लगातार सुधार कर रहे हैं। पहले बहुत पीछे थे। शिलान्यास के दिन हमने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधार की जरूरत को लेकर चर्चा की थी। आज जब इस बिल्डिंग का, इस भवन का लोकार्पण हो रहा है, तब तक बत्तीस हजार से अधिक अनावश्यक कंप्लायंसेस को हटाया जा चुका है। Thirty two thousand, can you imagine? शिलान्यास के समय जीएसटी लागू हुए कुछ ही महीने बीते थे। हर प्रकार की शंकाएं, आशंकाएं जोरों पर थी। आज हर महीने एक लाख करोड़ रुपए जीएसटी कलेक्शन सामान्य बात हो गई है। वाणिज्य भवन के शिलान्यास के समय हमने जेम पोर्टल पर करीब नौ हजार करोड़ रुपए के ऑर्डर की चर्चा की थी। आज इस पोर्टल पर हमारे 45 लाख छोटे उद्यमी रजिस्टर हैं और जेम पर सवा दो लाख करोड़ रुपए से अधिक का ऑर्डर दिया जा चुका है। साथियों, तब मैंने बताया था कि 2014 के बाद मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कैसे दो से बढ़कर 120 हुई। आज ये संख्या 200 से अधिक है और हम इंपोर्टर से आगे निकल गए हुए दुनिया के बड़े मोबाइल फोन एक्सपोर्टर्स के रूप में आज हम एक शक्ति बनकर के उभरे हैं। चार साल पहले भारत में 500 से भी कम रजिस्टर्ड फिनटेक स्टार्टअप थे। आज इनकी संख्या करीब करीब 2300 से पार कर चुकी है। तब हर वर्ष हम 8000 स्टार्टअप्स रिकॉग्नाइज करते थे, आज ये संख्या 15,000 से ऊपर जा रही है। लक्ष्य तय करके ईमानदार प्रयासों से 100 साल की वैश्विक महामारी के बावजूद हमने इतना कुछ हासिल किया है। साथियों, संकल्प से सिद्धि की जो सोच आज नए भारत में बनी है, उसका बेहतरीन उदाहरण हमारा Export इकोसिस्टम भी है। शिलान्यास कार्यक्रम में हमने ग्लोबल एक्सपोर्टर्स को बढ़ाने के लिए, Export को बढ़ाने के लिए भारत को मैन्युफैक्चरिंग का परफॉर्म एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन बनाने के लिए साझा संकल्प लिया था। पिछले साल ऐतिहासिक ग्लोबल डिसरप्शन के बावजूद सारे सप्लाई चेन तहस नहस हो गए। उसके बावजूद भारत ने 670 बिलियन डॉलर यानी कि 50 लाख करोड़ रुपए का टोटल Export किया। आप भी जानते हैं ये आंकड़ा कितना अभूतपूर्व है। पिछले साल देश ने तय किया था कि हर चुनौती के बावजूद 400 बिलियन डॉलर यानी 30 लाख डॉलर रुपए के मर्केंडाइज्ड Export का पड़ाव पार करना है, लेकिन हमने इसको भी पार करते हुए 418 बिलियन डॉलर यानी 31 लाख करोड़ रुपए का Export का रिकॉर्ड बना दिया। साथियों, बीते सालों की इसी सफलता से उत्साहित होकर हमने अब Export के लक्ष्य भी बढ़ा दिए हैं। उनकी प्राप्ति के लिए अपने प्रयास भी दोगुने किए हैं। ये जो नए टारगेट्स हैं उन्हें प्राप्त करने के लिए सभी का कलेक्टिव एफर्ट्स बहुत आवश्यक है। यहाँ इंडस्ट्री, एक्सपोर्टर्स और Export प्रमोशन काउंसिल के सदस्य भी मौजूद हैं। मेरा आपसे भी आग्रह है कि आप अपने स्तर पर भी Export के शॉर्ट टर्म ही नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म टारगेट सेट करें। टारगेट ही नहीं बल्कि वहां पहुंचने का रास्ता क्या हो, सरकार कैसे मदद कर सकती है, इस पर भी हम मिलकर के काम करें, ये बहुत आवश्यक है। साथियों, national import export yearly analysis of trade यानी निर्यात निर्यात प्लेटफॉर्म इसी दिशा में उठाया गया एक कदम है। इसमें एक्सपोर्टर्स, सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स, राज्य सरकारें, सभी स्टेक होल्डर्स के लिए जरूरी रियल टाइम डेटा तक सभी की पहुंच होगी। इससे कई साइलोस को तोड़ने में मदद मिलेगी और जो हमारी इंडस्ट्री है, हमारे निर्यातक हैं, उनको जरूरी फैसले लेने में मदद मिलेगी। इस पोर्टल से दुनिया के 200 से अधिक देशों में निर्यात होने वाले 30 से अधिक कमोडिटी ग्रुप से जुड़ी जरूरी जानकारी आप सबको उपलब्ध होगी। इस पर आने वाले समय में जिलावार Export से जुड़ी जानकारियां भी मिलेगी और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का जो मिशन मोड में काम हो रहा है वो अल्टीमेटली यहां भी जुड़ने वाला है। इससे जिलों को Export के अहम सेंटर बनाने के प्रयासों को भी बल मिलेगा। मुझे विश्वास है कि पोर्टल देश के राज्यों में Export के क्षेत्र में स्वस्थ स्पर्धा को प्रमोट करने में भी मदद करेगा। हम राज्यों के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन चाहते हैं। कौन राज्य कितना ज्यादा Export करता है, कितने ज्यादा डेस्टिनेशन को कवर करता है, कितनी ज्यादा विविधताओं को Export करता है।
साथियों, अलग-अलग देशों की विकास यात्रा का अध्ययन करें तो ये बात कॉमन दिखती है कि उन देशों की प्रगति तभी हुई जब उनका Export बढ़ा। यानी विकासशील देश से विकसित देश बनने में Export की बहुत बड़ी भूमिका होती है। इससे रोजगार के भी अवसर बढ़ते हैं, स्वरोजगार के भी अवसर बढ़ते हैं। पिछले आठ वर्षों में भारत भी अपना Export लगातार बढ़ा रहा है, Export से जुड़े लक्ष्यों को प्राप्त कर रहा है। Export बढ़ाने के लिए बेहतर पॉलिसीज हो, प्रोसेस को आसान करना हो, प्रोडक्ट्स को नए बाजार में ले जाना हो, इन सब ने इसमें बहुत मदद की है। और अब हम लॉजिस्टिक सपोर्ट पर भी उतना ही फोकस कर रहे हैं ताकि हमारे एक्सपोर्टर्स को हर काम कॉस्ट इफेक्टिव बने। आप भी जानते हैं कि पीएलआई स्कीम कैसे मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने में मदद कर रही है। हमारे Export साथियों के फीडबैक के आधार पर जो नीतिगत बदलाव हुए हैं, उनसे भी बहुत सहायता हुई है। आज सरकार का हर मंत्रालय, हर विभाग whole of the government approach के साथ Export बढ़ाने की प्राथमिकता दे रहा है। एमएसएमई मंत्रालय हो या फिर विदेश मंत्रालय, कृषि हो या कॉमर्स, सभी एक साझा लक्ष्य के लिए साझा प्रयास कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि हमारे Export में बहुत बड़ी संख्या इंजीनियरिंग गुड्स की होती है। इसका Export बढ़ाने में विशेषकर एमएसएमई सेक्टर की अहम भूमिका रही है। हम ये भी देख रहे हैं कि कैसे देश के नए-नए क्षेत्रों से Export बढ़ रहा है। कितने ही एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट से भी अब निर्यात कई गुना बढ़ गया है। कॉटन और हैंडलूम प्रोडक्ट का Export 55% तक बढ़ना ये दिखाता है कि ग्रास रूट लेवल पर किस तरह काम हो रहा है। सरकार वोकल फॉर लोकल अभियान, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के जरिए जो स्थानीय उत्पादों पर बल दे रही है, उसने भी Export बढ़ाने में मदद की है। अब दुनिया के नए-नए देशों में, नए-नए डेस्टिनेशन में हमारे अनेक प्रोडक्ट्स पहली बार निर्यात किए जा रहे हैं। अब हमारा लोकल सही अर्थ में ग्लोबल बनने की दिशा में तेज गति से आगे बढ़ रहा है। अब देखिए, सीताभोग मिठाई और नारकेल नारू यानी नारियल और गुड़ से बने लड्डू का पहला कंसाइनमेंट बहरीन Export किया गया है। नागालैंड की फ्रेश किंग चिली लंदन के बाजार में जा रही है, तो असम के फ्रेश बर्मीज ग्रेप्स दुबई के लिए Export किए गए हैं। छत्तीसगढ़ के हमारे आदिवासी भाई बहनों की वन उपज महुआ फूलों के उत्पाद फ्रांस, तो कारगिल की खुमानी दुबई Export हुई है। अरबुआ, बेलाइस, बरमूडा, ग्रेनाडा और स्विट्जरलैंड जैसे नए बाजारों में हैंडलूम से जुड़े उत्पाद भेजे गए हैं। अपने किसानों, अपने बुनकरों, अपने पारंपरिक उत्पादों को Export इकोसिस्टम से जोड़ने के लिए हम मदद भी दे रहे हैं और जीआई टैगिंग पर भी बल दे रहे हैं। पिछले साल हमने यूएई और ऑस्ट्रेलिया के साथ ट्रेड डील्स को फाइनलाइज किया है। बाकी देशों के साथ भी बहुत प्रगति हुई है। विदेशों में जो हमारे डिप्लोमेटिक संस्थान हैं, उनकी भी मैं विशेष प्रशंसा करना चाहूंगा। बहुत ही चुनौतीपूर्ण माहौल को जिस प्रकार वो भारत के लिए अवसरों में बदलने का काम कर रहे हैं, हमारे सारे मिशंस इसके लिए अभिनंदन के अधिकारी हैं। उनके कार्य की सराहना जितनी करें उतनी कम है। साथियों, व्यापार के लिए, कारोबार के लिए नए बाजारों की पहचान करना और वहां की जरूरतों की पहचान कर उत्पादों का निर्माण करना, ये देश की प्रगति के लिए बहुत जरूरी है। अतीत में हमारे व्यापारियों ने दिखाया है कि म्यूचुअल पार्टनरशिप और ट्रस्ट आधारित व्यापार कैसे फल फूल सकता है। वैल्यू और सप्लाई चेन की इस सीख को हमें आजादी के अमृत काल में सशक्त करना है। ऐसी ही वैल्यूज के आधार पर हमने यूएई और ऑस्ट्रेलिया के साथ ट्रेड डील्स को पूरा किया है। अनेक देशों और क्षेत्रों के साथ भी तेजी से हम ऐसी डील्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, बीते आठ वर्ष में देश की उपलब्धियां हर भारतीय को गर्व से भर देती हैं। इसी भावना से काम करते हुए आजादी के इस अमृत काल में आने वाले 25 साल के लिए हमने जो संकल्प लिए हैं, हमें उनके लिए काम करना है। आज नया भवन भी बन गया, नया पोर्टल भी लॉन्च हो गया, लेकिन यहाँ हमारी जिम्मेदारी खत्म नहीं हुई है। एक प्रकार से नए संकल्पों के साथ, नई ऊर्जा के साथ, नए अचीवमेंट के लिए तेज गति से चलने का काम आरंभ हो रहा है। मैं हर डिपार्टमेंट से भी आग्रह करूंगा कि अभी तक जो पोर्टल और जो प्लेटफॉर्म्स हमने बनाए हैं, उनकी परफॉर्मेंस का समय-समय पर आकलन होना चाहिए। जिन लक्ष्यों के साथ हमने ये टूल्स विकसित किए हैं, वो कितने पूरे हो पा रहे हैं और अगर कहीं समस्या है तो उसका समाधान हो, इसके लिए प्रयास होना चाहिए। मेरा इंडस्ट्री के साथियों से, निर्यातकों से भी आग्रह है कि आप खुल करके अपनी बात सरकार के सामने रखें, इनोवेटिव सुझाव लेकर के आए, सॉल्यूशंस लेकर के आए। हम मिलकर के समाधान खोजना चाहते हैं। आप निर्यातक पोर्टल पर जाएं और बताएं कि इसमें क्या जोड़ा जा सकता है, क्या हटाया जा सकता है, जिला स्तर पर निर्यात को बढ़ाने के लिए क्या प्रावधान किए जा सकते हैं। हमें डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हेल्दी कंपटीशन Export की दुनिया में लानी है। हमारे मैन्युफैक्चरर के बीच में भी zero defect, zero effect and the world class packaging, ये कंपटीशन हमको लानी है। मैं चाहूंगा कि सबके इनपुट से, सभी के सुझावों से, यानी सबका प्रयास से ही हम अपने विराट संकल्पों को सिद्ध कर सकते हैं।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।